80 करोड़ राशन कार्ड धारकों के लिए सरकार की तरफ से बड़ी खुशखबरी जारी कर दी गई है। अगर आप भी एक राशन कार्ड धारक हैं तो इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, आपको बता दें कि सरकार की तरफ से राशन कार्ड योजना में नए नियम लागू किए गए हैं, जिसके अंतर्गत राशन कार्ड धारकों को डबल लाभ मिलने जा रहा है। दोस्तों, लाभार्थियों को 21 किलो गेहूं और 14 किलो चावल दिए जाएंगे। दोस्तों, आपको यहां पर यह राशन तो मिलने ही वाला है, साथ में आपके बैंक खाते में 250 रुपये भी ट्रांसफर किए जाएंगे। अब दोस्तों, यह लाभ किन-किन राशन कार्ड धारकों को मिलने वाला है वह हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। किस राशन कार्ड धारक को कितना राशन अब की बार दिया जाएगा, डिटेल वाइज जानकारी देने जा रहे हैं। अगर आप भी यह संपूर्ण जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं और डबल लाभ प्राप्त करना चाहते हैं तो आप हमारे साथ अंत तक बने रहेगा और दोस्तों वीडियो को देखते रहेगा। वीडियो को अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिएगा ताकि और भी व्यक्ति यह जानकारी प्राप्त कर सकें। और चैनल पर आप पहली बार आए हैं, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और संपूर्ण जानकारी आपको देते हैं। तो दोस्तों, आपको बता दें कि करोड़ों राशन कार्ड धारकों के लिए जबरदस्त खबर जारी हो चुकी है। अब राशन कार्ड धारकों को डबल लाभ मिलने जा रहा है। दोस्तों, आपको बता दें कि केंद्र सरकार की तरफ से राशन कार्ड नियमों में बड़ा बदलाव किया गया है, जिसके अंतर्गत अब राशन कार्ड धारक डबल लाभ प्राप्त कर पाएंगे। दोस्तों, आप जिस भी राज्य से हैं वहीं से ही आप अपने राशन कार्ड से राशन को प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि जैसे कि हमने आपको बताया है कि राशन के साथ आपको 250 रुपये भी दिए जाएंगे। अब दोस्तों, यह 250 रुपये जो सरकार राशन कार्ड धारकों के बैंक खाते में ट्रांसफ़र करेगी, यह किन-किन लाभार्थियों को मिलेंगे उसके बारे में हम आपको बताएंगे। हालांकि सभी कार्ड धारकों को तो यह लाभ नहीं मिलने वाला है, तो किन व्यक्तियों को यह लाभ दिया जाएगा उसके बारे में संपूर्ण जानकारी आपको हम देने जा रहे हैं। वीडियो को अगर आपने लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिएगा ताकि और भी व्यक्ति इसके बारे में जानकारी प्राप्त कर सकें। दोस्तों, आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर यह जरूर बताइएगा कि आपके पास कौन सा राशन कार्ड है, क्योंकि सरकार की तरफ से दोस्तों apl ration card और आपका bpl ration card और अंत्योदय, antyoday ration card चला गया है।
तो दोस्तों यहाँ पर आपके पास कौन सा ration card है, आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइए, क्योंकि सरकार की तरफ से ration card के अंतर्गत अलग-अलग प्रकार से अब राशन दिया जा रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर किन व्यक्तियों को यह लाभ मिलने जा रहा है उसके लिए सरकार ने भी जानकारी जारी कर दी है, जो कि हम आपको इस वीडियो में दे रहे हैं। दोस्तों ration card धारकों को अब की बार 21 किलो गेहूं दिया जाएगा और 14 किलो राशन, यानी कि 14 किलो चावल आपको दिए जाएंगे। तो दोस्तों इस प्रकार से आप देखें तो यहाँ पर जो लाभ मिलने जा रहा है, लाभार्थियों को पूरा 35 किलो राशन दिया जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको राशन के साथ में चने मुफ्त में, तेल मुफ्त में और जो नमक है वह भी मुफ्त में उपलब्ध कराया जाएगा। लेकिन दोस्तों यह जो यहाँ पर तीन राशन हमने आपको बताए हैं, चने, तेल और नमक, यह केवल antyoday ration कार्ड धारकों को दिया जाएगा। इसलिए हम आपसे कह रहे हैं कि दोस्तों आपके पास कौन सा ration card है आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बता दिए, बता दीजिएगा। और दोस्तों उसके बारे में भी हम आपको जानकारी देंगे कि आपके ration card से क्या-क्या लाभ मिल सकते हैं। हालांकि यहाँ पर जो एपीएल और bpl ration card के अंतर्गत राशन दिया जा रहा है वह गेहूं और चावल ही दिए जा रहे हैं। और जैसे ही आगे दोस्तों राशन में कोई बदलाव होता है तो उसकी जानकारी भी आपको तुरंत दी जाएगी। दोस्तों सरकार की तरफ से जो नियम लागू किया गया है, यानी कि जो नया नियम लागू किया है, वह नया नियम है pahle aao pahle pao, यानी कि जो ration card धारक पहले जाएगा उनको गेहूं चावल के साथ मुफ्त में चने, तेल और नमक भी दिया जाएगा। साथ ही दोस्तों यह भी बताया गया है कि तेल, नमक और चने खत्म होने पर नहीं दिया जाएगा, यानी कि जिस डीलर से आप राशन ले रहे हैं, अगर दोस्तों आपके जाने से पहले तेल, चने और नमक जो है वह समाप्त हो चुके हैं तो दोस्तों आपको यहाँ पर लाभ नहीं मिलेगा। इसीलिए सरकार द्वारा यह नया नियम लागू किया गया है, pahle aao pahle pao. अगर आप पहले जाएंगे तो दोस्तों आपको यहाँ पर डबल लाभ मिल पाएगा। I hope दोस्तों आप जानकारी को प्राप्त कर पाए हुए। और यहाँ पर अब बात आती है आपकी दो सौ पचास रुपये की। आप दो सौ पचास रुपये जो यहाँ पर ration card धारकों को मिलने वाले हैं, यह कैसे और किन्हें दिए जाएंगे? तो दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यहाँ पर जो लाभ मिलने वाला है वह यानी कि 21 किलो जो आपको गेहूं मिलेंगे और 14 किलो जो चावल दिए जाएंगे, उसका दोस्तों आपको दो रुपये किलो गेहूं और तीन रुपये किलो चावल के दाम देने होंगे। हालांकि सरकार की तरफ से एक महीने में दो बार राशन दिया जा रहा है, एक राशन यानी कि फ्री दिया जाएगा और दूसरा राशन जो मिलेगा महीने का उसमें आपको पैसे देने होंगे। दो रुपये किलो का मूल्य चावल और तीन रुपये किलो चावल का मूल्य आपको देना होगा। अब बात आती है दोस्तों आपकी दो सौ पचास रुपये की। अब दोस्तों यहाँ पर दो सौ पचास रुपये की सब्सिडी भी सरकार की तरफ से ration card धारकों को दी जा रही है, लेकिन यह लाभ दोस्तों केवल झारखंड राज्य में ही दिया जा रहा है। अगर आप झारखंड के निवासी हैं तो दोस्तों आप दो सौ पचास रुपये की सब्सिडी ले सकते हैं और यह दो सौ पचास रुपये की सब्सिडी जो दी जाएगी वह आपके पेट्रोल पर दी जाएगी। अगर आप एक ration card धारक हैं और दोस्तों आप पेट्रोल पंप पर जाते हैं पेट्रोल डलवाने के लिए तो पेट्रोल के हिसाब से यानी कि प्रति लीटर के हिसाब से आपको सब्सिडी दी जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पर केवल और केवल यह दो सौ पचास रुपये जो दिए जा रहे हैं ये झारखंड राज्य के दिए जा रहे हैं। आप किस राज्य से बिलोंग करते हैं, किस राज्य के रहने वाले हैं, आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा। तो दोस्तों ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। I hope आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि आपका कोई भी सवाल है तो सवाल कर सकते हैं और आपके पास कौन सा ration card है आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा। तो वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पर आप सेट कर लीजिएगा ताकि आने वाले सभी वीडियोज के नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सके और आप सबसे पहले उसकी जानकारी को प्राप्त कर सकें। तो चलिए, तो आप चाहते हैं आपसे तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।